जय हिंद दोस्तों। तो आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए शानदार वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक होने वाला है कि बिना पढ़े कॉपी कैसे लिखें। टॉपिक हमारा यही रहेगा कि बिना पढ़े, आप बिना पढ़े, अगर आप अभी तक कोचिंग स्कूल नहीं गए हैं, मान लीजिए कि आप बाहर हैं या घर बैठे हैं और अब आपको जो है आगे बोर्ड एग्जाम देना है 2023 में, ये वीडियो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों स्टूडेंट के लिए है, ठीक है। तो आप लोगों को घबराना नहीं है, क्योंकि आज का जो ऐसा ट्रिक बताएँगे ना, ऐसा तरीका बताएँगे कि अगर इतना करते हैं तो आप एकदम सही ढंग से कॉपी लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब जो है आगे देखिए इसमें क्या-क्या समझना है, क्या-क्या बताएँगे वो भी समझिए। यहाँ पर जो लिखा है कि बिना पढ़े, यहाँ पर जो 400 नंबर है वो कैसे लाएँ। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो लास्ट के महीने में पढ़कर भी इतना नंबर ला लेता है, वो कैसे लाता है वो आगे हम बताएँगे। अगर आपको कुछ नहीं आता है, कुछ नहीं आता है तो भी घबराना नहीं है, ठीक है। आपको कैसे काम करना है, क्या लिखना है, वो सभी चीज हम आपको बताएँगे। आप कॉपी में क्या लिखेंगे, मान लीजिए आपको कुछ नहीं आता है, आपने स्कूल नहीं गया, कोचिंग नहीं गया, अब आप सोच रहे हैं कि मेरा बोर्ड एग्जाम है और वहां पर हम कॉपी में क्या लिखेंगे, घबराना नहीं है, एकदम रुकिए शांति से, बहुत ही शानदार ट्रिक बताएँगे। आपको कैसे लिखना चाहिए। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं, लिखने के लिए नहीं आता है, लिखने का भी एक तरीका होता है ना, आप लोग समझते हैं, तो लिखने का तरीका क्या होता है उसको भी समझाएँगे, ठीक है। एकदम पैसेंस रखिए, घबराना नहीं है, वीडियो को पूरा देखिए, ऐसा नहीं है कि भगा कर देखिएगा, स्किप करिएगा तो गड़बड़ हो जाएगा। पूरी जानकारी आपको बताएँगे वीडियो में, ठीक है। अगर ये जानकारी आप सही ढंग से देख लेते हैं और इतना ट्रिक लगा लेते हैं तो 95% लाने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब क्या करते हैं, गौर से सुनिएगा केवल, आगे बढ़ते हैं, समझेंगे कि क्या है इनका टॉपिक। दोस्तों चार खतरनाक टिप्स, ये चार टिप्स अगर समझ जाते हैं ना, चार टिप्स कुछ नहीं है, केवल पांच मिनट। आप सोच सकते हैं कि तीन महीना, चार महीना, पांच महीना, जो भी समय एग्जाम देने के लिए बचता है स्टूडेंट के लिए, उसमें से पांच मिनट वीडियो पर नहीं दे सकते हैं, दे सकते हैं, क्योंकि बहुत चीज सीखने को मिलेगा यहाँ से, ठीक है। कितना भी पढ़ चुके हैं उससे मतलब नहीं है, हम भी पढ़े हैं, हम भी एग्जाम देकर आए हैं, सभी पता है स्टूडेंट के लाइफ में क्या होता है, नहीं होता है, कौन सी गड़बड़ी करता है, ठीक है। चलिए रूल नंबर फर्स्ट, गौर से सुनिएगा, रूल नंबर फर्स्ट पूरा समझाएँगे, समझना है एक एक करके। सबसे पहले आप एग्जाम में काला पेन और नीला पेन लेकर जाइएगा, ये तो आप जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो समझ लीजिएगा। इसके अलावा रेड पेन से नहीं लिखना है और ब्लू पेन से नहीं, सॉरी यहाँ हरा पेन से नहीं लिखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए रूल नंबर फर्स्ट में बोला गया है कि आपको पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा। सही बात है, जब आप एग्जाम देने के लिए जाइएगा तो आपको पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा और साथ ही साथ एक निश्चित समय दिया जाएगा कि आपको एक घंटा के अंदर में पचास ऑब्जेक्टिव, चालीस ऑब्जेक्टिव दिया जाएगा। चूंकि सिलेबस कम कर दिया गया, बहुत सारे ऐसे बोर्ड हैं जिनके जिनके लिए जो है 40 प्रतिशत सिलेबस कम कर दिया गया है, ठीक है? तो वो भी हम आपको बता चुके हैं वीडियो में, सभी तरह का जानकारी देते रहते हैं, ठीक ना? चलिए दोस्तों, इसी तरह की जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि इसी तरह से वीडियो मिलता रहे और आप लोगों के अंदर का डर हम क्या करें कि भगाते रहें। आपको डरना नहीं है एग्ज़ाम से, ठीक है? चलिए, तो पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा, साथ ही साथ एक निश्चित समय दिया जाएगा। ऑब्जेक्टिव में ओएमआर रहेगा, ठीक है? आपको भरना होता है, भरना कैसे है वो भी हम वीडियो बता चुके हैं, यहाँ पर बता देते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक दो तीन चार करके इस तरह से क्वेश्चन का ऑप्शन रहेगा ए बी सी डी करके, ठीक है? उसमें आपको भरना है। मान लीजिए पहला क्वेश्चन बना रहे हैं और उसका आंसर सी है, तो आपको सी जो है इस काला वाला जो दायरा है ना, इसके अंदर में करना है, जरा भी बाहर नहीं करना है, पूरा भरना है, ऐसा नहीं है आधा भरना है, ठीक है? पूरा भरने का मतलब ये हो गया, जैसे ये मान लीजिए गोला है तो गोला को पूरा रंगिए, ना बाहर करना है ना अंदर में छोड़ना है, पूरा कंप्लीट भरना है। उसी तरह से मान लीजिए क्वेश्चन नंबर तीन बना रहे हैं और इसका आंसर बी है, तो आपको बी इस तरह से रंग देना है, ठीक है? इस तरह से आपको एकदम सही ढंग से ब्लैक पेन से भर देना है। क्लियर है? तो हम उम्मीद करेंगे कि ये चीज समझ में आ गया होगा। तो रूल नंबर फ़र्स्ट में समझ में आ गया, अब रूल नंबर सेकेंड समझते हैं। अब दोस्तों आपके सामने है रूल नंबर सेकेंड। देखिए रूल नंबर सेकेंड में क्या है कि ऑब्जेक्टिव जैसे ही ले लेगा कॉपी, उसके बाद आपको सब्जेक्टिव प्रश्न दिया जाएगा, ठीक है? और सब्जेक्टिव प्रश्न में आपको कैसे लिखना है तो हम बता देते हैं। सब्जेक्टिव प्रश्न के लिए आपको कॉपी रहेगा, ठीक है, पेज दिया जाएगा भरने के लिए, शॉर्ट क्वेश्चन रहेगा, लॉन्ग क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। यहां पर देखिए पहला है कि फ़र्स्ट पेज में आप काट पीट कर नहीं लिखेंगे। फ़र्स्ट पेज जो भी आप क्वेश्चन लिखते हैं सब्जेक्टिव का, उसमें आपको काट पीट कर नहीं लिखना है। अगर काट पीट करते हैं तो एग्जामिनर वहां पर आपका नंबर काट लेगा, ये चीज ध्यान रखिएगा हमेशा। जितना कचरा फैलाइएगा कॉपी में उतना एग्जामिनर आप लोगों के साथ कचरा करेगा, यानी कि नंबर कम देगा, ठीक है। दूसरा चीज समझिए, आपको राइटिंग जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा लिखना है, जितना अच्छा हो सके, क्योंकि एग्जामिनर जो है राइटिंग पर भी नंबर देता है, क्योंकि उन लोगों को कॉपी चेक करने के लिए रुपए मिलता है और वो अपने हिसाब से कॉपी चेक करता है। लिखावट सही ढंग से होना चाहिए, काट पीट नहीं होना चाहिए। तो एग्जामिनर उतना समय नहीं है कि एक एक चीज पढ़ के नंबर दे, वो सही ढंग से देखेगा कि सही ढंग से लिखा हुआ है तो नंबर वो फुल मार्क्स देता है। ऐसा नहीं है कम देगा, नहीं, फुल मार्क्स देगा, ये आप हमेशा ध्यान रखें, फुल मार्क्स मिलेगा, ठीक है। चलिए अब देखते हैं रूल नंबर थ्री, एक एक चीज को समझिएगा। दोस्तों अभी हम ये सभी चीज बतला रहे हैं, आगे ये भी बतलाएँगे कि कॉपी में कैसे लिखना है, अगर नहीं जानते हैं तो क्या क्या लिखना है। रूल नंबर थ्री को समझिए, ये सभी चीज आपको ध्यान में रखना है। जब आपको प्रश्न कॉपी मिलेगा उस समय आप प्रश्न को सही सही जरूर पढ़ लें। जब आपको प्रश्न कॉपी मिल जाए तो पहले आपको क्या करना है, पहला काम है आपको पूरा पढ़ना सही ढंग से। अगर सही ढंग से पढ़ लेते हैं, ठीक है, उसके बाद कॉपी लिखते समय आप उसमें गलत शब्द, गाना, गाली, कसम, ये सब चीज आपको नहीं करना है, ये चीजें आपको नहीं करना है। कोई भी चीज अपने मन से नहीं लिखना है।
जो भी क्वेश्चन में पूछा जाए केवल उसी का जवाब दीजिए। अब बात ये आता है कि मान लीजिए क्वेश्चन में तो जो भी पूछा गया उसका जवाब नहीं मालूम है, तो उसका भी तरीका बताएंगे ना, ऐसा नहीं है कि नहीं बताएंगे, हम वही तो बतलाने जा रहे हैं। हम अभी ये बतला रहे हैं कि अगर नहीं आए लिखने के लिए तो ये सब नहीं लिखिएगा, शब्द, गाना, गाली, कसम, ये सब नहीं देना है, ठीक है। तो अब आप सोच रहे होंगे कि लिखेंगे क्या, तो घबराइए नहीं, आराम से रहिए, आगे बतलाते हैं ना कि क्या लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। रूल नंबर चार, यही तो हम बतला रहे थे कि चार नंबर आपको चार ही रूल समझना है। इसमें महत्वपूर्ण जानकारी यहां पर मिलेगा आपको कि कॉपी अगर आपको लिखने के लिए नहीं आए तो क्या लिखिएगा। अब आपको कैसे लिख, लिखना है वो जाने। देखिए, ऐसा नहीं है कि आप लोग पूरा जीरो है, कुछ बुझने के लिए नहीं आता है। आप मैट्रिक के स्टूडेंट हैं, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और आप लोगों को लिखने के लिए नहीं आएगा, ऐसा हो ही नहीं सकता है। पेन चलाने के लिए तो आता है। अब मान लीजिए कि विद्युत धारा पर पहला बात समझिए कि क्या लिखना है। मान लीजिए कुछ नहीं आता है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं, विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं, ठीक है। अब आपको नहीं आता है विद्युत धारा से आप क्या समझते हैं, ये नहीं आता है, तो भैया विद्युत के बारे में पता है या धारा के बारे में पता है, तो इसी टॉपिक पर आप लिखिए जो भी आपके मन में है। नहीं, विद्युत और धारा के जो भी ये टॉपिक है ना, इसमें एक पॉइंट पकड़ लीजिए और पॉइंट पकड़ने के बाद उसी पर लिखिए। क्लियर है? तो आप क्या करेंगे कि इस तरह से क्वेश्चन में कुछ ना कुछ लिख कर आइएगा, खाली छोड़ना नहीं है, कोई फायदा नहीं होगा, एक भी नंबर नहीं मिलेगा। अगर उस टॉपिक में क्वेश्चन जो पूछा गया है उसी में से कोई एक पॉइंट पकड़िए और उस पॉइंट पर लिखते हैं तो आपको एग्जामिनर जो है फुल मार्क्स देगा, वो समझ जाएगा कि विद्यार्थी लिख चुका है। दूसरा चीज, क्वेश्चन जब लिखिएगा एकदम सही सही लिखिएगा और साफ साफ लिखिएगा। साफ साफ तो लिखना ही है, जितना साफ लिखिएगा एग्जामिनर नंबर जो है उतना ही ज्यादा देगा, ठीक है, नंबर उतना ही ज्यादा आपको मिलेगा, ये चीज हमेशा ध्यान रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए तीन नंबर में क्या समझना है, जब कॉपी मिले क्वेश्चन पढ़ रहे हैं बना लीजिए, जो क्वेश्चन आपको आता है सभी क्वेश्चन को देख लीजिए। जो क्वेश्चन आपको पता है, मान लीजिए आपको आठ नंबर क्वेश्चन पता है, उसके बाद बारह नंबर, तो आपको वहां पर प्रश्न संख्या लिख देना है कि प्रश्न संख्या हम चार नंबर बना रहे हैं और चार नंबर का नीचे से उत्तर लिख देना है। क्वेश्चन इस तरह से लिखना है, जो आता है वही लिखिए, उसके अलावा कुछ नहीं। चार नंबर में हमेशा आप जब क्वेश्चन लिखिएगा तो क्वेश्चन हमेशा जो है ब्लैक पेन से लिखिएगा, ठीक है, ब्लैक पेन से, ताकि देखने में सुंदर लगे। और आंसर जो है हमेशा ब्लू पेन से लिखिएगा, ताकि एग्जामिनर को लगे ऐसा कि नहीं स्टूडेंट को सही ढंग से पता है किस तरह से एग्जाम में लिखा जाता है। और इस तरह से अगर आप लिख कर आते हैं तो सौ परसेंट मेरा गारंटी है कि आप लोग एग्जाम में कभी फेल नहीं होइएगा।
और आप लोगों के हिसाब से जो चाहते हैं नंबर उतना मिल जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करेंगे कि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा और आप लोग जरूर ये सभी चीज़ें ध्यान में रखिएगा। एग्जाम नज़दीक है, आप लोग ये सभी चीज़ पढ़ाई के साथ साथ ये सभी चीज़ आपको पता होना चाहिए। दोस्तों हम बता दें कि हम आप लोगों के लिए board exam से संबंधित जितना भी टिप्स है वो सभी बताते हैं। साथ ही साथ क्रैश कोर्स का क्लास चल रहा है, सभी क्वेश्चन आंसर करवाते हैं। जाइए मेरे चैनल पर पूरा वीडियो को वॉच कीजिए और देखिए, कहीं पर भी दिक्कत हो तो आप हमें कमेंट कीजिए। और बता दें कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को क्या करना है, केवल सब्सक्राइब कर दीजिए और एक छोटा सा कमेंट कर दीजिए कि आप लोग के, आप लोगों का नाम क्या है, चाहे आप लोग कहाँ से हैं नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके जवाब दीजिएगा। मिलेंगे दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।